नमस्कार जैस्वी कृष्णा मेरा के शिवानी आइस्टो चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं जैसा कि पिछली कुछ वीडियो से मैं आपको बताया भी था कि मैंने ज्योतिष ग्यान नाम से एक सीरीज स्टार्ट की है उसके अंदर मैं स्टार्टिंग से ले हैं इसी के बारे में थोड़ा विसरा चर्च आगे से ही है अभी राशियों के बारे में चल ला है राशियों से फिर ग्रह से अपर दशा पर आएंगे गोचर पर और अडवान्स आस्टालोजी माएंगे तब आपको जाके पूरी एस्टालोजी मिलेगी तो थोड़ा धैर् लखें उस समय के पश्चार सब चीजे आपको वेलिबिल होनी चालू हो जाएंगी अभी जो है हम आपको बताएंगे कि कैसे हमारा राशियों के सभाव होते हैं और राशी का डिफरेंट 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 डाशी जो हैं जैसे मेश है परश है मितुन है करक है तुला है इन राशियों के लिए लखी नंबर हैं कि इनके लिए परफ्यूम्स हैं अगर आपको ये वाला परफ्यूम लगाना चाहिए तो वो सब चीजे हैं जो मैं आपको बताऊंगा आध्के सभाव उनके आपके बारें बताऊंगा उनको आपको तो ज्यादा है समय वेच्छा कर मेश राशी के बारे में दिया वाया, राशियों के सुभाव की जब हम बात कर रहे हैं, तो पीछे हमने कुछ थोड़ा पढ़ा, कि मेश राशी अगणी राशी है, या च्छत्रिय राशी है, ये सब चीज़ तो हम इसके दर पढ़ा पीछे जिन लोगों ने पीछे की वीडि होता है वह फिए ocupल गश्राशिया क्या स्मू है और और बादा गया में प्रॉमान को लगता है जैसे गलता है जैसे कोई सिंग खड़ा हुआ है जैसे कोई लड़की खड़ी हुई है थात में धान लिये हुए तो ये सब चीजें उसी के अनुसार राशियों के नाम हम लोगों ने दे दिये हैं। आप मिलान उनके हो सकता है वह सिंग वाले तोला वाले धनुरशन वाले लिओ राशी लिब्रा राशी और सेगेटेरियस राशी राशी के जो व्यग्ति होते हैं वो इन लोगों के दोष्य बन सकते हैं अच्छे मित्र बन सकते हैं अब आता है कि इनका लखी पर्फियूम क्या होता है बहुत बढ़िया देखे बहुत इंपॉर्टन्ट चीजे हैं यह नॉर्मली मिलती नहीं इसानी से लेकिन पर्फियूम होता है जिसे आप लोग खुश्मू लगाते हैं आज के डेट में तो इतना यूथ है वो तो वल्ला वल्ला है उसमें कोई सी बात यह नहीं है तो इस तरिके से कोशीश हमें करने ही कि जो हमारी राज़ी है उसके इसाबसे हम पर्फियूम लगा लें तो बहुती बढ़िया हो जाएगा पर्फियूम के शौकीन तो होते ही है तो ड्रेगन ब्रड के नाम से एक तो तीन पांच यानि यह जो पाँच छे नंबर हैं में साथ नंबर जो हैं इन नंबरों पर जिंन नौह का मेशराशी है इन नंबर के अनुसार अपना कारे कर सकते हैं बारी खरीद रहे हैं, तो इन नमबर का तोटल आ जाए 9 तोटल हो लग्रिजंद नास्वी तोटल मिला के एक का तोटल हो या चार का तोटल हो अब मदद देख सकते हैं जैसे भी करना जाये तो उसके इसाब से आप नमबर चूज कर सकते हैं इसी प्रकार इन के भाग ये शाली दिन लखी डेज भी बताये गए हैं मिश्राशी वालों के लिए मंगलवार शनीवार और शुक्रवार यानि इस दिन अगर अपने ये काम स्टार्ट करें तो काम में सफलता पाने की गुंजाईश या सफलता पाने की जो probability है वो काफी बढ़ जाती है अगर व वो बहुत बढ़िया जैम है रूभी है वो उनके लिए बहुत अच्छा रहता है लखी कलर के लिए बताया गया है कि ये ये कलर इनके लिए बहुत लखी बढ़र होते हैं लेकिन ब्लैक को बैट करना चाहिए ऐसे लोग जिनकी बिश्राशी है तकाले रंग के कप्र ना प दिन इसके लिए बढ़िया रहता है कि वो ब्रत रखे कि मंगल ग्रह है हनुमान जी का दिन है अपना राम से मंगलवार को आप ब्रत रख सकते हैं तो उसके लिए ये बताया गया है अब ये राशी मैंने पीछे भी आपको बताई कि तीन तरह की चार तरह की चीजे में आपको बताई कि चर राशी होती है अचर राशी होती है दीसभाव होती है इसी प्रकार से अगनी प्रत्वी वायू जल राशी का प्रकार है चत्रिय है रामन है शुद्र है ये राशियों और अगनी राशी तो मतलब यह है कि ऐसे व्यक्ति अपने अंदर बातों को को माँच जाती चलने में जयारे यकीन लगते हैं यह जो बी पसंद करते हैं इंको अब इसे लोगों को सेलस में मार्केटिंग में ऐसे ज्जादा रहे हैं जहां पर इसे लोग वहां पर बहुत सक्सेस हो दोते हैं अगनी राशी फायर है अगनी राशी है तो अगनी राशी है तो अगनी निकल गया तो वही इनका क्रोध होता है अच्छा साइन क्या पताया था हमने साइन पताया था कि बेड़ा यानि कि बकरा है लगा लो या नेड़ लगा लो ऐसे करके साइन होता है अब आपने कभी शैद देखी यो बकरी की लड़ाई तो बखर की जो लड़ाई होती है उनमें दोनों में से जब लड़ाई होती है तो कोई एक ही बसता है एक बज जाता है अच्छा उनके कान में कुछ को हो ना तो कान के बड़े कच्चे होते हैं ये लोगे लेकिन आपको काम करने चल देढ़े लेकिन आपका काम करने चल देगे चलाए में बहुत जल्दी आदे नहीं चुटबा पीछे पताया आपको कि चार पैर हैं भेड के तो चतुशपत्साइन हो गया दो पैर हों तो जीपत्साइन हो गया जो चतुशपत्साइन है। चतुशपत शाइन का मतलब क्या हुआ कि ऐसे लोगूंगो समाजिक रूप से जुढने में परिशानी हुए। जो कहना चाहते हैं वो तो कह देंगे लेकिन सुनेंगे किसी कि न यह थोड़ी दिक्कत होती है इनके साथ तो जो चतुष्पत साइन होता है चतुष्पत साइन के अंदर ये खास बात होती है जो दीपत साइन हो ऐसे लोग समाज में समाजिक्ता में बड़े राम से मिल जाते हैं और बातों को समझते हैं अपनी बात भी कहते हैं दूसरों की बात भी सुनते हैं जो दीपत साइन वाल प्रश्टो ने पीछे से पहले उना कालो और परश्टोदय राजिया का मतलब इतना हिं कि प्रश्चो दरश्ची में बैठे वे ग्रहे जो हैं अपनी दशा के अंत में रिजल्ट देते हैं अभी दशा क्या है क्या परणाम देंगे यह आपको मैंने भी पढ़ाया नहीं है जब आगे पढ़ाऊंगा ता आपको मालम चलेगा लेकिन इतना ज्यान रखिए कि ग्रहे का एक पीरड होता है जब वो अपना परणाम देते हैं हर ग्रहे का एक पीरड आता है हर ग्रहे का एक समय आता है उसको दशा बोलते हैं शुक्र ग्रहे है उसको दशा बोलेंगे गुरू ग्रहे है उसको दशा बोलेंगे तो इसी प्रकार से हर ग्रहे का एक समय आता है जिस इसको हम दशाह बोलते हैं तो प्रस्टो दर राशी में रहने वाले ग्रहे उत्र inflammation यति वह त्हुजुवर्य तो पुरुष राशी है मेस्यराशी तू बटाया था करूडर और राशी दो राशी आपको बता ही थी जितनी भी सम राशी यहां वह सारी सिसली राशी केल आती है इसी राशी वालों में क्रुछ चोछी दून होते हैं अच्छा है और ची कहलाती है पित्च प्रकरती की राशी होती है चार तरह कि मैंने आपको दोश बताई थे वाट पित्च वायू और दोश कोपस्क उत्रत हहां इस तरह के दोष लोगों को होते हैं अर जितनी बिमारियां होती है शायद इस दोश के लवभा और की दोश पे विमारिय। इरवेड तू यहि कहता है जो भी बिमारी है वाट पित वायू और कफ चार रसे हैं इन चार रसकी बिमार या कुछ नहीं धिया गया है अुछ देश है एक रहे करता है एक िधार कृता रटा हैadaki यह उत्या फोटआए अरी तीन धोर्श करते हैं हैं जो मुत तरी तीन करता है कफभी करता दैसे बुद्ध को हमने तिदोश कारत ब्राइब को बहत से पंद्रह अपरैल से पंद्रह मेhen के भी तो सूर्या इस राशी में रहता है मेश राशी है छत्रिया Gentlemen बताया था मैंने आपको कि छत्रीय वर्ण है तो क्या है कि दूसरों के लिए कुछ करने उत्यार रहेंगे कोई बीज़ासा इनको थोड़ा सा कहे दे कि भाई वह चीज सौल नहीं हो रही है या परिशान कर रहा है इसा कर रहा है आपके साथ चल दो यह इनमें खास बात होती ह चत्रिय थैप हें यह कास की बात कर रहा है इस तरहे के लोग इस तरह की इस तरह के वालेटी से एंग जो कि अब आग राशी वाले की अपनी फीड़ा स्टेंथ होती हैं कि लुएर स्टेंथ होती है राषी में कुछ नकुश्त वहीं है इंके अंदर भी कि अपनी कुछ higher strength कुछ lower strength के बारे में बात करूंगा है कि यह लोग बहुत ही गतिशील होते हैं creative होते हैं कि अपने आप में जो कुछ कहेंगे औरिजिनल बात कहेंगे कहीं की पड़ीली की बात नहीं बोलेंगे आपसे इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें मुखर होते हैं यह जैसे पीछे बताया कि चतुषपात साइन है अपनी बात कहेंगे इस उनेंगे नहीं तो ऐसे लोग मुखर बहुत होते हैं मेशणाशी वाले सपस्ट कहना लाग लक्वेट के बात भी गणना जानते हैं इस नायक होते हैं यूजन्य शन्ता बहुत अच्छी होगिए यह यूजन्य श्रम्ता मीस कि इन की हमेर करने का जो प्लाइंग करेंगे अगर आप इन से को प्लाइंग धो बड़िया रहते हैं strong willpower होती है बहुत इनकी आसानी से हर नहीं मानते है आसानी से emotion नहीं होती है बहुत strong willpower होती है self confident बहुत होते है art विश्वास इनके अंदर बहुत भरा होता है love for art art के लिए इनके पास इनके अंदर बड़ा love होता है बहुत प्रेम होता है आर्ट है, म्यूजिक है, एलिगेंस है, ब्यूटी है, इसको यह देखना चाहते हैं, आर्ट को, एलिगेंस को, ब्यूटी को, इसके लिए इनके मन में बहुत प्रेम होता है, एक गुड लीडर, बहुत अच्छे नीता होते हैं, और तब लीडर मेंस, नीता मेंस की यह नहीं क कि असक्ति बंति हको कि अपिक।öyle, लोग को इसे ही होते हैं, अपनी लाइफ में रिस्क लेने वाले होते हैं और परिवर्तन को हमेशा पसंद करते हैं, बद़ बद्धा पसंद करते हैं जीवन के अदर ऐसा नहीं कि एकी ड़ॉर्ड़ पको चलते रहें अथा अपने लाइफ बे बदला को पसंद करते हैं तो यह इन इंदर हाइर स्टेंथ होती इसी प्रकार इनके अंदर कुछ लोवर स्टेंथ ही है क्या है जब हायर अपती आती है तो अच्छी चीज आती है तो बहुत जल्दी नराज जाते हैं तेस्भावाले एक्स्ट्रीमिस्ट वो गुरुवादी हैं रैश उताबले हैं रेस्टलेस बेचैन रहते हैं मतलब भागा दोड़ी मन में रहती है चैन नहीं है पेशेंस नहीं है मन के अंदर जरा सी में रेस्टलेस को आप चाहें तो पॉजिटिविटी बहुत जादा हो जाती है तो इन में रेस्टलेस इतनी ज्यादा है कि हमने इसको इसलिए लोगों इसको स्थान दिया है आकरमक होते हैं बहुत जादा कि इनकी साथ प्रॉबलम रहती है कि आकरब बहुत जल्दी होते हैं अलंके गुसा बहुत तीज आता है और जल्दी खत्म होते हैं लेकिन कि रहते हैं इसना सब्सक्राइब करने तैसरी की जी आदम दियां जोरत फी कि सिसमते शही होघे पैसाधि है और सबस्क्राइब है और ये से जह ट। इसके इसरी में एक श्मलब बहुत अच्छा लिगा है जो लिखते हैं ये क्या बोलते हैं? ये कहते हैं कि इस लगन में जरम निने वाले सभाव से उग्र, एहंकारी, धन्वान और शुद्ध होते हैं. नेश लगने, समुत्पने, शंडो, मानी, धली, शुभै, धली भी होते हैं, शुद्ध मींस के जैसे आपके सामने हैं, वैसे हैं. आर्टी फीशिलेटी कुछ नहीं होती इनके अंदर. कृत्रमता इनमें नहीं होती है, जो हैं उस सामने में. क्रोध करने के लिए प्रवत रहते करते हैं दूसरों की मदद करते हैं दूसरों की अगर लोगों को चण यह लंकि क्षए मत thriving करने चल देंगा तो भी उसकी सायता करने के लिए चल देंगे इसके बाद रशब राशी आती है जो हम आपको नेक्स वीडियो में पढ़ाएंगे आचा करता हूं आपको मेश राशी के बारे में सब गुन के मालूम चलेंगे हमने क्वालिटीज बताई हैं आपको लगी नंबर बताए लगी पर क्यूं बताया लगी जैंस्टोन बताया सारी चीजे हमने मेश राशी के बारे में आपको बताएं तो आपको अच्छा लगा हो तो का इंडिशन साय कीजेगा शेयर कीजेगा और मैं एक चीज कियाना चाहता हूं कि हम लोग बहुत ही जल्ब एक एजुकेशन का ब्याश पर संपार काँ धन्यवाद जैजी किजना नवाश्क्ता